दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम दो बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके BSc second year fourth semester botany के unit 8 herbal preparation and phytochemistry से जुड़ा हुआ टॉपिक है। और हमारा जो आज के इस वीडियो का टॉपिक है वो है एंथोसाइनिन एंड Coumarin. तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि एंथोसाइनिन होते क्या हैं, अलग-अलग पीएच पे वो कौन-कौन से कलर देते हैं, और इसके अलावा जानेंगे Coumarin के बारे में, Coumarin की क्या प्रॉपर्टी है, Coumarin कैसे यूज़फुल है। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके एग्ज़ाम में इन दोनों टॉपिक से 100 टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, पूरा देखिएगा और इसको नोट ज़रूर करिएगा, क्योंकि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों ही टॉपिक बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो अगर हम बात करें एंथोसाइनिन की, anthocyanin are water soluble pigment that appear red, blue और पर्पल डिपेंडिंग ऑन the pH. तो जो एंथोसाइनिन है यह एक प्रकार का वाटर सॉल्युबल पिगमेंट है जो कि रेड, ब्लू, पर्पल इन सभी कलर में पाया जाता है। यानी कि प्लांट में अगर रेड, ब्लू, पर्पल ये सब कलर दिख रहे हैं तो वो किसकी वजह से है, एंथोसाइनिन की वजह से है। परंतु ये जो इनका अलग-अलग कलर है वो डिपेंड करता है पीएच पर। They belong to a class of molecules called flavonoids. तो इसके पहले मैंने आपको फ्लेवेनॉइड्स के बारे में पढ़ाया हुआ है। तो जो ये एंथोसाइनिन है ये फ्लेवेनॉइड्स के अंतर्गत आते हैं। As with all biological pigments, they have highly conjugated system with delocalized pi electron that absorb light in the visible region of the spectrum. तो जितने भी कलरिंग प्लांट पिगमेंट होते हैं उसमें आपको देखने को मिलेगा सिंगल और डबल बॉन्ड, जो कि हाईली कंजुगेटेड होते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं। इसमें आपको रिंग देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ उसमें डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड अल्टरनेट फॉर्म में देखने को मिलते हैं। तो इनका जो कलर होता है, यानी कि जितने भी पिगमेंट है उनका कलर किस वजह से होता है, तो ये जो डबल बॉन्ड में पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं वो क्या करते हैं, लाइट स्पेक्ट्रम का जो विजिबल वाला रीजन है उसको एब्जॉर्ब करते हैं और डिफरेंट टाइप के कलर देते हैं। नीचे आप देख सकते हैं एंथोसाइनिन का केमिकल स्ट्रक्चर। आपको बता दें कि इसमें आप जो पोलर हाइड्रोक्सिल ग्रुप देख रहे हैं ये क्या करता है कि वाटर के हाइड्रोजन के साथ मिलकर हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। इस वजह से ये वाटर सॉल्युबल एक पिगमेंट है। तो यदि आपसे कोई पूछे कि एंथोसाइनिन क्यों वाटर सॉल्युबल है, तो उसका रीज़न क्या आप बताएंगे कि इसमें पाया जाने वाला जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है वह वाटर के हाइड्रोजन के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, इस वजह से ये वाटर सॉल्युबल है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कि अलग-अलग पीएच पर ये कैसे कलर देता है। तो Anthocyanin को एज ए हम पीएच इंडिकेटर भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये डिफरेंट पीएच पर अलग-अलग कलर देता है। जैसे कि पीएच जो है लेस देन 4 होता है, यानी कि 4 से कम होता है, उस केस में एंथोसाइनिन रेड कलर देता है। और यदि पीएच वैल्यू 6 से 7 के बीच होती है तो एंथोसाइनिन वायलेट कलर देता है। और यदि पीएच वैल्यू 7 से लेकर 8 के बीच होती है तो एंथोसाइनिन ब्लू कलर देता है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि जो एंथोसाइनिन है लो पीएच पर रेड कलर, हायर पीएच पर ब्लू कलर और मिड पीएच पर यानी कि लगभग न्यूट्रल कंडीशन में यह वायलेट कलर देता है। और नेक्स्ट हम बात करते हैं एंथोसाइनिन के स्टेबिलिटी की। तो एंथोसाइनिन बहुत ही स्टेबल होता है, चाहे वो लो पीएच हो चाहे लो टेम्परेचर हो, यानी कि लो टेम्परेचर और लो पीएच पर ये मोर स्टेबल है। इसके अलावा अगर देखा जाए कुछ मेटल आयन जैसे कि आयरन और एल्युमिनियम के जो आयन है, इसके साथ ये डीप कलर देता है। परंतु आपको बता दें कि अगर टेम्परेचर हायर होता है तो उस केस में एंथोसाइनिन स्टेबल नहीं होता और ये डीकलराइज हो जाता है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं Coumarin के बारे में। The name coumarin is derive from the Caribbean word comarou for the tonka tree from which coumarin with the characteristic aroma of pneumon hay was isolated. तो आपको बता दें कि ये जो Coumarin शब्द है ये एक कैरेबियन शब्द है जो कि टोका पेड़ के लिए यूज़ किया गया है और ये कैरेबियन शब्द कोमारोऊ से लिया गया है जो कि एक टोका पेड़ के लिए होता है, जिसमें कि एक विशिष्ट प्रकार की सुगंध आती है। तो पौधों में जो Coumarin है एक इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। ये एक प्रकार से प्रोटेक्शन का काम करता है और साथ ही साथ जब स्ट्रेस कंडीशन आता है पौधों में तो उस केस में ये एक प्रकार से फाइटोएलेक्सिन के रूप में काम करता है, यानी कि ये स्ट्रेस को कम करता है। इसके अलावा ये कम सांद्रता पर पौधों के विकास को बढ़ाता है और इसके साथ साथ जो सहक्रियात्मक गतिविधियां हैं उनमें ये सहायता प्रदान करता है। तो इस तरह से देखा जाए Coumarin एक नेचुरल बायोलॉजिकल एक्टिव सबस्टेंस है जिसमें कि बेंजो अल्फा पायरोन ग्रुप होते हैं और Coumarin में anti spasmodic, anti coagulant, coronary vasodilatory और अदर इफेक्टिव सबस्टेंस होते हैं जो कि मानव और पौधों दोनों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। तो यदि हम बात करें इसके यूजेस की तो ये एक प्रकार से एंटीकोगुलेंट होते हैं, यानी कि ब्लड थिनिंग करते हैं, एंटी फंगसाइडल होते हैं, एंटी ट्यूमरस होते हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी होते हैं। तो कह सकते हैं कि मेडिसिनल इसका वैल्यू बहुत अधिक है और स्किन ट्रीटमेंट जो है, यानी कि स्किन से जुड़े हुए जो डिजीज़ हैं, जैसे कि सोरोसिस है, एक्जिमा है, इन सभी रोगों में बचाव देता है। और अस्थमा और लिम्फेडेमा, इनके उपचार में भी इसका यूज़ किया जाता है। तो फिटिंग और स्ट्रिकर ने इंडिपेंडेंटली वर्क करते हुए क्यूमिन के न्यूक्लियर फार्मूले को दिया था। तो इसका फार्मूला आप देख सकते हैं, फार्मूला है C nine H six O two. इसके अलावा टीमेन और हर्सफेल्ड ने अगेन वर्क किया क्यूमरिन पर, उन्होंने भी सेम यही फार्मूला दिया था। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हम कैसे क्यूमरिन को डिफाइन कर सकते हैं। तो आपको बता दें, they are derivatives of benzopyrene, it is also known as one two benzopyrone या फिर इसे two H one benzopyrone two one compound के नाम से भी जाना जाता है। These are lactone with the basic structure of one two benzopyrone. तो जब किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड में एस्टर ग्रुप यानी कि ओ सी ओ एक रिंग के साथ भाग लेते हैं तो उसे हम बोलते हैं लैक्टोन। तो क्यूमरिन के जो वन टू बेंजोपायरोन है उसी में आपको लैक्टोन देखने को मिलता है। तो अगर हम बात करें क्यूमरिन की, तो क्यूमरिन भी एक प्रकार का कलर पिगमेंट है जो कि लगभग 40 डिफरेंट फैमिलीज़, चाहे वो मोनोकॉट हो चाहे डाइकॉट हो, उनमें ये देखने को मिलता है। जैसे कि एपीएसी, रूटिएसी, एस्टेरेसी, फैबिएसी, लेगुमिनेसी जिसे कहते हैं, ओलिएसी, मोरेसी। और अभी लगभग 4000 से भी अधिक क्यूमरिन आइसोलेट किए गए हैं। तो क्यूमरिन पाया कहाँ जाता है? तो coumarin are found in almost every plant part. तो ये पौधे के लगभग सभी भाग, चाहे फ्रूट हो, सीड हो, रूट हो, बार्क हो, लीफ हो, इन सभी जगहों पर ये पाया जाता है। अगर हम बात करें क्यूमरिन के प्रॉपर्टीज़ की, तो ये क्रिस्टलाइन इन नेचर होता है और ये ग्लाइकोसाइड्स में भी पाया जाता है, ऑप्टिकली एक्टिव होता है और हेक्सेन, पेट्रोलियम, ईथर, इन सभी में ये इनसॉल्युबल होता है। सॉल्युबल मीडियम कौन से हैं जो कि पोलराइज्ड हो, जैसे कि क्लोरिनेटेड सॉल्वेंट हो, ईथर हो, पोलर सॉल्वेंट हो जैसे कि एसीटोन, मेथेनॉल, अल्कोहल, हाइड्रोमेथेनॉल या फिर एथेनॉल। तो आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कोई भी डाउट है आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।